नमस्कार, Food CravingsUnlimited में आपका स्वागत है। तो आज की हमारी रेसिपी है पाव भाजी। एकदम सिंपल और इजी रेसिपी है। तो अब हम देखेंगे इसको कैसे बनाना है। तो इसके लिए मैंने यहाँ पे लिए है आलू तीन, उसको काट लिया है बारीक, फ्रोज़न मटार दो टोमेटो यहाँ पे लिए है मैंने काट के, और ऑनियन लिया है एकदम बारीक काट के, दो शिमला मिर्च को बारीक काट लिया है, और एक टोमेटो का मैंने यहाँ पे प्यूरे बना लिए है। अब एक कुकर में मैं थोड़ा सा तेल डाल दूँगी। तेल गर्म होने के बाद उसमें डाल देंगे हम जीरा। फिर हम उसमें डालेंगे सब्जियाँ। उसमें डालना है हमें आलू, फ्रोज़न मटार, और उसमें डाल देंगे हम टोमेटो। उसको अच्छे से एक मिनट के लिए सौटे कर लेंगे तेल में। फिर हम उसमें डाल देंगे नमक एक चम्मच थोड़ा सा, और यहाँ पे मैं ऐड करूँगी एक से डेढ़ कप पानी। बहुत ज़्यादा पानी नहीं डालना है। और यहाँ पे हमें सब्जियों को पका लेना है। दो कुकर की सीटी में यहाँ पे ये सब्जियाँ पक जाएगी। देखो दो सीटी के बाद ये सब्जियाँ पक गई है। अब हम इसको अच्छे से मैश कर लेंगे। अब हम पाव भाजी बनाएंगे। तो इसके लिए मैंने एक कढ़ाई में दो चम्मच तेल लिया है, उसमें डाल देंगे बटर। फिर हम इसमें डाल देंगे बारीक कटी हुई प्याज। प्याज को अच्छे से बारीक काट लेना है, तो सब्ज़ी पाव भाजी अच्छे से दरदरी बनती है। और फिर इसमें डाल देंगे शिमला मिर्च। फिर हम इसमें ऐड करेंगे लहसुन और अदरक की पेस्ट एक चम्मच। मसालों में एक से दो चम्मच लाल मिर्च पाउडर। यहाँ पे मैं तीन चम्मच पाव भाजी मसाला ऐड करूँगी और एक चम्मच धनिया पाउडर। मसालों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसमें हम डाल देंगे टोमेटो प्यूरी। टोमेटो प्यूरी डालने से सब्ज़ी को अच्छा सा थिकनेस आता है। और फिर इसमें डाल देंगे हम मैश की हुई सब्जियाँ। मिक्स कर लेंगे अच्छे से मसालों के साथ।
डाल देंगे थोड़ा सा नमक और पानी। यहाँ पे मैंने सब्जियों का जो प्यूरे होता है वही डाला है लास्ट में, उसी का ही पानी यूज़ किया है। पानी आप कम ज़्यादा कर सकते हो आपके हिसाब से। इसमें डाल देंगे एक चम्मच कस्तूरी मेथी और इसको 3 से 4 मिनट के लिए अच्छे से पकने देंगे और हरे धनिए के साथ गार्निश कर देंगे। अब पाव को हम बटर लगा लेंगे। तो एक तवे पे मैंने थोड़ा सा बटर डाल दिया है, उसमें डाल दिया है हरा धनिया, उसमें हम डालेंगे थोड़ी सी पाव भाजी और यहाँ पे रख देंगे हम पाव और उनको अच्छे से गरम कर लेंगे तवे पे। और ये हमारी पाव भाजी खाने के लिए एकदम रेडी है। So thanks for watching my recipe.